Hello friends, welcome to your loving channel Torque and Tour. दोस्तों, इस एपिसोड में हम आपके साथ एक वीडियो शेयर करने जा रहे हैं कि अगर आप himachal के अंदर रह-, himachal में रहते हैं और himachal में आपको कहीं एक स्थान से दूसरे स्थान पे, एक प्लेस टू दूसरे प्लेस मूवमेंट करनी है, आपको किसी काम के लिए जाना है, आप नौकरी करते हैं, आप कोई दुकान करते हैं, आप कोई बिजनेस करते हैं या कोई और आपका कोई अर्जेंट काम है जिसके लिए आपको ट्रैवल करना है, तो उसके लिए आप डिस्ट्रिक्ट वाइज किस तरह से पास के लिए अप्लाई कर सकते हैं डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ से। तो दोस्तों, इस पास को अप्लाई करने के लिए हम लोग चलेंगे किसी भी एक डिस्ट्रिक्ट के डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की वेबसाइट पे। हम लोग जैसे एग्जांपल के लिए कांगड़ा को चूज़ कर लेते हैं, तो हम लोग कांगड़ा के सरकारी एडमिनिस्ट्रेशन की वेबसाइट के लिए अप्लाई करेंगे। हम लोग टाइप करेंगे H P Kangra dot N I C dot in. इसी तरह से आप किसी और डिस्ट्रिक्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वहाँ के लिए H P Bilaspur, H P Mandi, H P Hamirpur करके इस तरह से वहाँ की वेबसाइट के, के लिए ये लिंक ओपन कर सकते हैं। जैसे हम लोग इसको क्लिक करते हैं, हमारे सामने ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा की ऑफिशियल वेबसाइट एडमिनिस्ट्रेशन की आ जाती है। इस पर क्लिक करते ही हमारे सामने इस तरह का एक इंटरफेस इस वेबसाइट का आ जाता है। यहाँ पे सबसे पहले ये ऐड है, इसे आप कट कर दीजिए इस ऐड को क्रॉस बटन से। उसके बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। ऊपर ये एड्स या लिंक्स हैं, आप इन पे पढ़ेंगे। यहाँ covid nineteen curfew epass click here, ये पीछे वाला, इस पे हम लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे अप्लाई करने के लिए। ये आपसे ऑप्शन मांग, सॉरी परमिशन मांग रहा है कि अदर वेबसाइट पे जा रहे हैं, इसे ओके कर दीजिए ताकि ये आपको दूसरी वेबसाइट पे ले जा सके। इस पे क्लिक करने के बाद आपको ये इंस्ट्रक्शन पेज खुला है कि आप अगर इस पे कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करने जा रहे हैं तो उसका साइज़ एक एम बी से कम होना चाहिए। अपने फ़ोन नंबर, ईमेल को प्रॉपर डालें, क्योंकि इन्हीं पे आपको जो इन्फॉर्मेशन है उसकी आने वाली है, ये जो आपका पास अप्लाई होगा उसके लिए। जब पास भरना शुरू करें तो उसके हर कॉलम को पढ़कर ही भरें। epass शुरू करते हैं। E pass request for moving within district, outside district, within HP, outside state of HP. तो हम लोग एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे ट्यूटोरियल के लिए outside district within HP, मतलब, मतलब हमें कांगड़ा से हमीरपुर, कांगड़ा से शिमला, शिमला से मंडी, इस तरह से अगर कहीं outside district within HP जाना है तो इसको क्लिक करेंगे। From which district you want to move out, आपको किस डिस्ट्रिक्ट से बाहर जाना है, तो एग्जाम्पल के फर्स्ट ऑप्शन हम कांगड़ा ही भर देते हैं। कैटेगरी, आप किस काम के लिए बाहर जाना चाहते हैं, आप नौकरी करते हैं, आप आ, किसी और काम के लिए जाना चाहते हैं, इसेंशियल सर्विसेज सप्लायर हैं आप, कोई प्राइवेट इस्टेब्लिशमेंट है आपकी, तो हम लोग ये तीसरी option essential services supplier private establishment पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद इसकी, इसको क्लिक करने के बाद आपको अगली कैटेगरी आ जाती है सब कैटेगरी, लेकिन क्योंकि आपने अब कैटेगरी भरी है इसेंशियल सर्विसेज, तो कौन सी इसेंशियल सर्विसेज हैं, तो उसके लिए आपको सब कैटेगरी पे क्लिक करना पड़ेगा। इसमें shops as per M H A guidelines, cold storage, ware, warehouse, banks, इस तरह से बहुत सी गाइडलाइंस है। एम एच ए की जो गाइडलाइंस है शॉप्स की, उसे आप जो covid nineteen M H A guidelines click Google पे सर्च करके निकाल सकते हैं। Banks, insurance, media, transport, essential service transport, non essential goods, emergency, hotels. Hotels में सभी होटल्स नहीं होंगे, जहाँ पे कोई मेडिकल इमरजेंसी स्टाफ रखा गया है, कोई क्वारंटाइन किया गया है किसी को, सिर्फ उन्हीं के लिए परमिशन मिलेगी। क्वारंटाइन एस्टेब्लिशमेंट है, डेथ केस है, आपके घर में कोई किसी की डेथ हो गई है तो उसके लिए आप पास के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उसके क्रिमिनेशन में, में शामिल होने के लिए। Private hospital, clinic, nursing homes, pharmacy, chemist, dispensaries, medical equipment, medical laboratories, pharmaceutical research, data centres, call centre, agriculture, custom hiring, इस तरह से बहुत सी ऑप्शंस हैं। आप किसी ना किसी ऑप्शन को चूज कर रहे हैं, वो आपको स्ट्राइक कर जाएगी। इस तरह से आप इसको स्क्रॉल करते जाएंगे तो आपको बहुत सी ऑप्शन मिलेंगी जो आपके काम की ऑप्शन है, आप उस पर यहाँ पे क्लिक करके इसे प्रोसीड कर सकते हैं। जैसे हम एग्जाम्पल के लिए इसमें से कोई भी एक चूज़ कर लेते हैं, जिस तरह से हम ये मिल्क मिल्क प्रोडक्ट्स इसे चूज़ कर लेते हैं। इसके लिए हमें एप्लीकेंट का नाम देना होगा, किस नाम से आप ये एप्लीकेशन भरना चाह रहे हैं। हम यहाँ एग्जाम्पल के लिए मनोज लिख देते हैं। इस तरह से हमने यहाँ पे ये मनोज क्लिक कर दिया है। उसके बाद आपको नेक्स्ट जो भी ऑप्शंस हैं, मनोज आपने भरा तो अब ये उसमें नेक्स्ट ऑप्शन में आपको सन ऑफ जो एड्रेस के लिए आपको उसमें जो फादर्स नेम है वो भरना पड़ेगा, उसकी एज क्या है वो भरनी पड़ेगी, जेंडर मेल, उसके बाद मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये करेक्टली भरें ज़रा ध्यान से। आइडेंटिटी कार्ड टाइप, आपके पास किसी भी तरह का कोई सरकारी आइडेंटिटी कार्ड है तो आप उसको यहाँ पे भर सकते हैं। उसके बाद आपको आइडेंटिटी कार्ड का नंबर यहाँ पे डालना होगा। जिस तरह से आप अगर आप अपना कोई पैन कार्ड डालते हैं, आधार नंबर डालते हैं तो उसका कार्ड नंबर यहाँ पे डालना पड़ेगा। आप प्रोफेशनल हैं या कोई जॉब करते हैं तो डेजिग्नेशन आपको डालना पड़ेगा। आप प्रोफेशनल लिख दीजिए यहाँ पे। एड्रेस, पंचायत, टाउन, आपको पूरा एड्रेस यहाँ पे देना है। उसके बाद कांगड़ा, क्योंकि हमने ऊपर कांगड़ा मूव आउट के लिए लिखा तो कांगड़ा ऑलरेडी यहाँ पे आया हुआ है। उसके बाद आपको पर्पज़ लिखना है, किस काम के लिए आपको पास चाहिए। जैसे हमने लिख दिया है ऊपर मिल्क, तो आप लिख सकते हैं I am a milk distributor in district Hamirpur, या I distribute milk and bread in district Kangra and Hamirpur. आप लिख दीजिए जो भी आपको काम है। अगर आप किसी और काम के लिए जा रहे हैं तो आप कोई भी पर्पज़ है उसको टाइप कर दीजिए। उसके बाद आपको डेट क्लिक करनी पड़ेगी कि आप किस डेट के लिए पास चाहते हैं। अगर सिर्फ एक दिन के लिए चाहते हैं तो आप टू और फ्रॉम दोनों में ही एक डेट डाल दीजिए, पीरियड एक डेट से शुरू हुई दूसरी उसी डेट पे ख़त्म कर दीजिए। अगर आपको ज़्यादा दिनों के लिए चाहिए, जैसे आप रोज़ सप्लाई के लिए जाते हैं या फिर महीने सॉरी हफ्ते में एक दो दिन जाते हैं, तो वो डेट्स आप यहाँ पर मेंशन कर दीजिए। उसी के साथ आपको टाइम भरना पड़ेगा। E pass required for one way, आपको सिर्फ जाना है, वापस नहीं आना, वहीं रहेंगे, उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। राउंड ट्रिप वापस आने के लिए आप मतलब आपको अप डाउन करना है, जाना और आना है, तो आप क्लिक कर दीजिए। मूवमेंट फ्रॉम प्लेस, आपको कांगड़ा से चलना है तो आप फर्स्ट ऑप्शन में कांगड़ा भर दीजिए। टू प्लेस, आपको कहाँ जाना है, शिमला जाना है, शिमला भर दीजिए। व्हीकल टाइप, आपको किस तरह का व्हीकल यूज़ करेंगे आप, आप मोटरसाइकिल पे जाएंगे, आप एलएमबी में जाएंगे, आप किसी टैक्सी में जाएंगे, तो वो व्हीकल टाइप भर दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास आ जाएगी व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर। जिस भी गाड़ी को आप यूज़ करेंगे उस गाड़ी का यहाँ पे नंबर डाल दीजिए।
ये आप व्हीकल टाइप देख सकते हैं, tractor, L M B, two wheeler, goods vehicle, आप कोई भी ऑप्शन भर दीजिए जो आपको सूट करती है। तो नेक्स्ट ऑप्शन आ जाती है व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर, गाड़ी का नंबर डाल दीजिए जो आप मूवमेंट के लिए यूज़ करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आ जाती है additional persons accompanying accompanying with pass holder, आपके पास आपके साथ कोई और जा रहा है। अगर आप अकेले जा रहे हैं तो नन, गोइंग अलोन, कोई एक और जा रहा है तो वन, दो जा रहे हैं टू, थ्री जा रहे हैं तीन भर दीजिए। हम एग्जाम्पल के लिए एक पे क्लिक कर देते हैं, हमारे साथ कोई और जा रहा है तो अब उसकी भी डिटेल देनी पड़ेगी, उसका नाम डाल दीजिए, उम्र डाल दीजिए, जेंडर डाल दीजिए और उसका मोबाइल नंबर यहाँ पे आप ऐड कर दीजिए। उसके बाद आप में से किसी को 28 दिन के लिए होम क्वारंटाइन के लिए हिदायत तो नहीं दी गई है, येस और नो डाल दीजिए, क्योंकि अगर कोई 28 डे के लिए होम क्वारंटाइन है तो उसे परमिशन ही नहीं मिलेगी, तो उसी को परमिशन मिलेगी जो क्वारंटाइन में ना हो। तो आप इसे इस ऑप्शन को नो कर दीजिए। उसके बाद आपको आपसे एक डिक्लेरेशन ली जाती है कि आपने Aarogya Setu mobile app download की है, तो उस ऐप को डाउनलोड कर दीजिए और एग्री कर दीजिए। नेक्स्ट ऑप्शन आपकी तरफ से एक डिक्लेरेशन आ जाती है कि आपने जो इन्फॉर्मेशन दी है वो सब सही दी है, तो इसे भी आप एग्री कर दीजिए। और उसके बाद आ जाता है कैप्चा कोड। इस कैप्चा कोड को सही सही भर दीजिए और उसके बाद सबमिट कर दीजिए। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपके पास एक और इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा। तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट उस इंटरफेस पे चलते हैं जिसमें आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की और एडिट करने की ऑप्शन दी जाती है। तो दोस्तों जैसे ही हम उस फॉर्म को सबमिट करते हैं हमारे सामने एक और इंटरफेस खुल के आ जाता है जहां पे आपको पूरी डिटेल दिखाई जाती है। जो जो आपने उस फॉर्म में फिल किया है वो पूरी की पूरी डिटेल आपको दिखाई जाती है। आप उसको चेक कर सकते हैं, आपने वो उसे सही या गलत तो नहीं कहीं भर दिया, सही भरा है तो ठीक है। फिर आप उसके नेक्स्ट में जाके अटैच एनेक्सचर, यहाँ पे आपको अटैचमेंट देनी पड़ेगी। एक तो आपका कोई डॉक्यूमेंट जो आपने आईडी दी है उसका आईडी का प्रूफ देना पड़ेगा, और दूसरा देना पड़ेगा जो आपने उसके लिए रीज़न भरा है उस रीज़न को जस्टिफाई करने के लिए आपका कोई डॉक्यूमेंट लगेगा। अगर आपको लगता है आपने कोई ऑप्शन गलत भर दी है तो आपको एडिट करना पड़ेगा। तो अगर आपकी सारा जो डाटा आपने भरा है वो सही है तो आप इसमें अटैच एनेक्सचर पर जाइए और अटैच एनेक्सचर पर जाने के बाद हमारे सामने एक और इंटरफेस सामने आ जाता है। तो चलिए दोस्तों हम क्लिक कर देते हैं अटैच एनेक्सचर पे और चलते हैं नेक्स्ट इंटरफेस के ऊपर। तो नेक्स्ट इंटरफेस जो हमारे सामने आ जाता है ये आ जाता है एनक्लोजर्स को अटैच करने का। सबसे पहले आपके पास ऑप्शन आ गई है any other government ID proof. आप कोई भी सरकारी आईडी डाल दीजिए, आप पैन नंबर डाल दीजिए, किसी की फ़ोटो डालनी है आपको ड्राइविंग लाइसेंस डाल दीजिए, कोई भी आप गवर्नमेंट का आईडी प्रूफ यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। तो उसके बाद अगर इसको आप भर देते हैं तो नेक्स्ट ऑप्शन आ जाती है document to support the purpose. आपने जो रीज़न भरा है उसकी अथेंटिसिटी के लिए आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट देना है। अगर आप कोई दुकानदार हैं तो आपको दुकान का लाइसेंस देना है, अगर आप कोई नौकरी करते हैं तो आपको अपना लाइफ अपनी जॉब का आपको आईडी कार्ड यहाँ पे देना है, आपको कोई ना कोई डॉक्यूमेंट यहाँ पे देना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको पास ये मिलेगा। तो दोस्तों जैसे ही आप ये सब सबमिट कर देते हैं, आपके पास जो है वो रिसीट आ जाती है मेल या फ़ोन पे। तो उस रिसीट को आप संभाल के रख लीजिए, वो आपको काम आ सकती है अगर आपका पास ना आए तो कम्युनिकेशन के लिए। उसके बाद आपको एक दिन के अंदर ही मैसेज आ जाता है क्या आपका वो अप्रूव हुआ है या रिजेक्ट हुआ है जो आपने पास के लिए अप्लाई किया है। अगर आपका पास बन गया है तो आपका पास वो मेल के थ्रू आपको मिल जाएगा, आप उसका प्रिंट निकाल लीजिए या आप उसको सॉफ्ट कॉपी के यूज़ में भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप उसका प्रिंट निकाल के आप फिर ट्रैवल कर सकते हैं दिए गए टाइम के अंदर। दोस्तों अंत में मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप बिना मतलब के अपने मज़े के लिए पास के लिए अप्लाई ना करें। अगर वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को शेयर करें, क्योंकि जिस तरह से आपको ज़रूरत है, हो सकता है आपके किसी नियर एंड डियर को इस पास की बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो, तो उनसे शेयर करें। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।